हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मैं telvas 20 tablet की जानकारी लेकर आई हूँ। यह अरिस्टो कंपनी द्वारा निर्मित है और टेलमिसर्टन इस दवा का घटक है। telvas 20 tablet उच्च रक्तचाप और दिल की विफलता के इलाज के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवा है। रक्तचाप कम करने से भविष्य में दिल का दौरा और स्ट्रोक को रोकने में मदद मिलती है। यह दवा मधुमेह के रोगियों में गुर्दे के कार्य को संरक्षित करने में भी प्रभावी है। इस दवा को या तो अकेले या अन्य दवाइयों के साथ लिया जा सकता है। इसे दिन में या रात में भोजन के साथ या बिना उसके लिया जा सकता है। हालांकि सबसे अधिक लाभ प्राप्त करने के लिए प्रत्येक दिन एक ही समय में इसे लेने की कोशिश करें। यदि आप अच्छी तरह से महसूस करते हैं या यदि आपका रक्तचाप नियंत्रित है तो भी इसे नियमित रूप से लेना जारी रखना महत्वपूर्ण है। उच्च रक्तचाप वाले अधिकांश लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं, लेकिन यदि आप इस दवा को लेना बंद कर देते हैं तो आपकी स्थिति खराब हो सकती है। यह व्यापक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली दवा है और इसे लंबे समय तक इस्तेमाल के लिए सुरक्षित माना जाता है। इसके साथ ही अपनी जीवन शैली में कुछ बदलाव करने से भी आपके रक्तचाप को कम करने में मदद मिलेगी। इसमें नियमित व्यायाम, वजन कम करना, धूम्रपान कम करना, बंद करना और शराब का सेवन कम करना और अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार अपने आहार में नमक की मात्रा कम करना शामिल हो सकता है। यह दवा अधिकांश रोगियों द्वारा अच्छी तरह से सहन की जाती है और इसके कुछ दुष्प्रभाव होते हैं, जैसे चक्कर आना, विशेष रूप से पहली खुराक के बाद कुछ लोगों में होने के लिए जाना जाता है। यह सिर दर्द से जुड़ा हो सकता है। अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या ये दुष्प्रभाव आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं जाते हैं। इस दवा के नियमित उपयोग के साथ कोई वजन नहीं देखा गया है। साथ ही इस दवा को लेने से पहले अपने चिकित्सक को बताएं कि क्या आप गुर्दे या जिगर की कोई समस्या है या गर्भवती या स्तनपान कराने वाली माताओं को इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से भी सलाह लेनी चाहिए। आप जब यह दवा ले रहे हों तो आपका डॉक्टर आपके रक्त में आपके गुर्दे के कार्य, रक्तचाप और आपके रक्त में पोटेशियम के स्तर की जांच कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से टेलवास टैबलेट उच्च रक्तचाप का उपचार, दिल का दौरा और स्ट्रोक की रोकथाम और दिल की धड़कन रुकना जैसे स्थितियों के लिए निर्धारित है। यह दवा रक्त वाहिकाओं को आराम करके और आपके शरीर के चारों ओर रक्त पंप करने के लिए आपके दिल को आसान बनाने के द्वारा रक्तचाप को कम करता है। इसे प्रभावी होने के लिए नियमित रूप से लिया जाना चाहिए। आमतौर पर इस दवा को लेने से कोई प्रत्यक्ष लाभ महसूस नहीं करते हैं, लेकिन यह आपको ठीक रखने के लिए लंबे समय तक काम करता है।
इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरी तरह से निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। इस दवा को भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसे निश्चित समय पर लेना बेहतर होता है। यदि आप इसे लेना भूल जाते हैं तो जैसे इसकी खुराक याद आती है तो इसे छोड़ दें और अपने सामान्य कार्यक्रम के साथ जारी रखें। खुराक को दोगुना न करें। यह टैबलेट एक एंजियोटेंसिन रिसेप्टर ब्लॉकर है। यह एक रासायनिक की कार्यवाही को अवरुद्ध करके रक्त वाहिकाओं को आराम देता है, जो आमतौर पर रक्त वाहिकाओं को तंग करता है। यह रक्तचाप को कम करता है, जिससे रक्त अलग अलग अंगों तक आसानी से प्रवाहित हो सकता है और हृदय अधिक कुशलता से पंप कर सकता है। telvas 20 mg tablet रक्त वाहिकाओं को चौड़ा करने और फैलाने से काम करता है, जो उन्हें आराम देता है। इससे गुर्दा में अतिरिक्त नमक और पानी बाहर निकलने में भी मदद मिलती है, जिससे रक्तचाप कम हो जाता है। इसलिए telvas 20 mg tablet उच्च रक्तचाप के इलाज में अत्यधिक प्रभावी है। यह दवा ज़्यादातर मल में उत्सर्जित होती है और इसका प्रभाव लगभग 24 घंटे की अवधि के लिए रहता है। इसका असर एक से दो घंटे के भीतर देखा जा सकता है। गर्भवती और स्तनपान कराने वाली महिलाओं के लिए इस दवा की सिफारिश नहीं की जाती है। गर्भवती महिलाएं और स्तनपान कराने वाली महिलाएं इसको लेने से पहले डॉक्टर से ज़रूर परामर्श लें। इसमें टेल्मिसर्टन है। यह रक्त वाहिकाओं को शिथिल करता है, जिससे रक्तचाप कम हो जाता है और हृदय को भी आराम मिलता है। नतीजन दिल अधिक कुशलतापूर्वक काम करता है। यह अधिकतर मामलों में दी जाने वाली टेलवास की खुराक है। कृपया याद रखें कि हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोग दवाई देने के तरीके, रोगी की आयु और रोगी का चिकित्सा इतिहास और अन्य कारकों के आधार पर टेलवास की खुराक भी अलग हो सकती है। तो फ्रेंड, इस तरह से telvas 20 tablet की जानकारी यहीं पूरी होती है और आशा करती हूँ कि इसकी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके। और इसके अलावा मेरे और दो चैनल हैं, अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे इसकी लिंक मिल जाएगी।